नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अर्पित और एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मैनपुरी लोकसभा सीट के बारे में और देखेंगे कि यहां पर किस पार्टी का कितना दम है और किसके जीतने की कितनी संभावना है। और बातें हम सारी फैक्ट बेस्ड करेंगे, ये नहीं कि हवा हवाई कह रहे हैं ये जीत जाएगा वो जीत जाएगा। खासतौर से हमारे जो भारतीय जनता पार्टी के सपोर्टर मित्र हैं जो कह रहे हैं कि भाजपा 80 में 80 सीट जीत जाएगी उत्तर प्रदेश की, वो जो है आज से गिनना शुरू करें कि उन्हें कितनी सीटें 80 में माइनस करनी है। तो देखिए, मैनपुरी से श्रीमती डिंपल यादव को समाजवादी पार्टी ने अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया है। वही यहाँ से वर्तमान सांसद भी हैं, क्योंकि जब 2022 में मुलायम सिंह यादव जी का निधन हो गया तो ये सीट खाली हो गई थी। तब यहाँ पर उपचुनाव हुए 2022 में और डिंपल यादव यहाँ पर बम्पर वोटों से जीती हैं। उन्होंने हराया था भारतीय जनता पार्टी के रघुराज सिंह शाक्य को। और ये जो रघुराज सिंह शाक्य हैं, ये कहते हैं कि ये मुलायम सिंह के और शिवपाल सिंह के शिष्य हैं, उनके चेले हैं। इसीलिए उस चुनाव को बहु बनाम चेले के रूप में जो है प्रचारित किया गया था। काफ़ी इस चीज़ पर बात हुई थी, बहुत सारी बहसें चली थी कि बहू को वोट देना चाहिए या फिर चेले को वोट देना चाहिए, कौन असली उत्तराधिकारी है, वारिस है मुलायम सिंह जी का। तो आखिरकार जनता ने यहाँ से डिंपल यादव जी को चुन लिया था। इस सीट का इतिहास अगर देखा जाए तो उन्नीस सौ बानवे में मुलायम सिंह यादव ने जब समाजवादी पार्टी की स्थापना करी, उसके बाद उन्नीस सौ छियानवे में वो पहली बार यहाँ से लोकसभा पहुंचे। वो यहाँ से लड़े मैनपुरी से और उन्नीस सौ छियानवे में मैनपुरी सीट से जीतकर लोकसभा पहुंचे। उन्नीस सौ अट्ठानवे और निन्यानवे में समाजवादी पार्टी के ही बलराम सिंह यादव ने यहां से चुनाव जीत लिया था, जबकि 2004 में एक बार फिर से मुलायम सिंह इस सीट से चुनाव लड़े और जीते, लेकिन फिर उन्होंने जो है इस सीट को छोड़ दिया और इसी साल दोबारा उपचुनाव हुए तो उनके भतीजे धर्मेंद्र यादव ने यहां से चुनाव लड़ा और वो भी जीत गए। 2009 और 2014 में मुलायम सिंह ने आजमगढ़ से भी चुनाव लड़ा था। ठीक, 2009 में यहां से लड़ा, 2014 में उन्होंने आजमगढ़ से भी साथ में चुनाव लड़ा और बाद में जब दोनों ही जगह से जीत गए तो आजमगढ़ से उन्होंने अपनी सांसदी बरकरार रखी और मैनपुरी से उन्होंने अपनी सीट छोड़ दी, क्योंकि वो जानते थे कि मैनपुरी तो जीतना ही जीतना है, हम जिसे भी खड़ा करा देंगे वो मैनपुरी जीत ही लेगा। उपचुनाव में तेज प्रताप यादव ने 3 लाख से अधिक वोटों से यहां पर जीत हासिल करी। जब 2014 में सीट छोड़ने के बाद मैनपुरी की मुलायम सिंह जी के चुनाव हुआ तो यहां पर तेज प्रताप यादव, जो कि मुलायम सिंह के जो पिताजी थे उनके बड़े भाई के पोते हैं, तो तेज प्रताप सिंह ने जो है, तेज प्रताप यादव ने यहां पर चुनाव जीत लिया।
अब हम बात कर लेते हैं 2019 के लोकसभा परिणाम की, क्योंकि काफ़ी करीबी ये मामला, पिछला जो लोकसभा चुनाव हुआ था इसमें मुलायम सिंह जो थे उन्होंने चुनाव लड़ा, पाँच लाख चौबीस हज़ार नौ सौ छब्बीस वोट उन्हें मिले, जबकि भारतीय जनता पार्टी के प्रेम सिंह शाक्य को यहाँ पर चार लाख तीस हज़ार पाँच सौ सैंतीस वोट मिले थे। तो आप देख सकते हैं कि आसानी से ये चुनाव मुलायम सिंह जी ने जीत लिया था। 2022 का जब उपचुनाव हुआ तो मैंने इसके बारे में बताया ही कि ये बहु बनाम चेले के बीच का चुनाव था, जिसमें डिंपल यादव को छह लाख अट्ठारह हजार एक सौ बीस वोट मिले, जबकि रघुराज सिंह शाक्य को तीन लाख उनतीस हजार छह सौ उनसठ वोट मिले, यानी लगभग तीन लाख वोटों से डिंपल यादव ने ये चुनाव जीत लिया था। दो लाख अट्ठासी हजार एग्जैक्टली अगर बोले तो इतने मतों से डिंपल यादव ने ये चुनाव जीता हुआ है। अच्छा, सबसे ज़्यादा अगर मतलब मुझसे आप पूछें तो जो सबसे ज़्यादा जो चीज़ निर्धारित करेगी कि आने वाले चुनाव में किसी भी सीट पर किसे सफलता मिलेगी, तो आप विधानसभा को गौर करें यहाँ पर, तो आपको पता चल जाएगा कि वास्तव में क्या स्थिति है। जैसे यहाँ पर पांच विधानसभा सीटें हैं, मैनपुरी में पांच विधानसभा सीटें हैं, चार मैनपुरी में है और एक इटावा की जसवंत नगर शामिल है, जहां से शिवपाल यादव जी जो है विधायक हैं। तो पहली विधानसभा सीट मैनपुरी मैनपुरी की ही है। मैनपुरी पर भारतीय जनता पार्टी का कब्जा है। जो विधानसभा सीट मैनपुरी है ये समाजवादी पार्टियों का गढ़ माना जाता है, लेकिन जो इस समय वहां पर भारतीय जनता पार्टी का इस विधानसभा सीट पर कब्जा है, जो कि लेकिन इसके बावजूद जब ये चुनाव हुआ मैनपुरी में विधानसभा सीट में, तो उपचुनाव में भी, यानी डिंपल यादव और रघुराज सिंह शाक्य का 2022 में जो उपचुनाव हुआ था, इसमें मैनपुरी सीट भले ही भारतीय जनता पार्टी के कब्जे में है, लेकिन इसी विधानसभा में डिंपल यादव को कहीं अधिक वोट मिले थे रघुराज सिंह शाक्य से, जो कि भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं। यहाँ पर डिंपल यादव को एक लाख पाँच हजार सात सौ पंचानवे वोट मिले मैनपुरी विधानसभा से, जबकि रघुराज सिंह शाक्य को छः सॉरी उनसठ हजार आठ सौ तेरह वोट मिले। इसी तरह एक और इसकी जो मतलब यहाँ पर सीटें कौन कौन सी विधानसभा की, मैनपुरी, भोगांव, किशनी, करहल और जसवंत नगर। तो मैनपुरी में आपने देखा कि डिंपल यादव आगे थी। इसी तरह भोगांव सीट जो है, इस पर भी वर्तमान में इस विधानसभा सीट पर भी भारतीय जनता पार्टी का कब्जा है, लेकिन यहां से भी डिंपल यादव को निन्यानवे हजार एक सौ छियासी मत मिले थे 2022 के उपचुनाव में, जबकि रघुराज सिंह शाक्य को तिहत्तर हजार आठ सौ अट्ठारह वोट मिले। तो आप देख सकते हैं कि इस सीट से भी डिंपल यादव आगे हैं।
किशनी किशनी विधानसभा सीट, ये तो समाजवादी पार्टी के ही पाले में है। एक लाख सात हज़ार एक सौ पचास वोट मिले थे 2022 उपचुनाव में डिंपल यादव को, जबकि रघुराज सिंह शाक्य को यहाँ से मिले थे बासठ हज़ार तीन सौ तेईस वोट। इसी तरह विधानसभा सीट करहल, जिससे वर्तमान में विधायक हैं अखिलेश यादव खुद, करहल के विधायक हैं अखिलेश यादव, इन्हें एक लाख चालीस हजार पाँच सौ अठहत्तर वोट इस इस सीट से मिले थे डिंपल यादव को 2022 उपचुनाव में, जबकि रघुराज सिंह शाक्य को पैंसठ हजार एक सौ सोलह वोट मिले थे। इसी तरह जसवंत नगर, जहां से शिवपाल यादव जो है विधायक हैं, ये इटावा में आती है ये सीट, लेकिन जो है लोकसभा में ये मैनपुरी के भीतर ही है। तो जसवंत नगर है, यहाँ से शिवपाल सिंह विधायक हैं और यहाँ पर डिंपल यादव को एक लाख चौंसठ हजार नौ सौ सोलह वोट मिले, जबकि रघुराज सिंह शाक्य को अट्ठावन हजार चार सौ उन्नीस। तो आप देख सकते हैं कि शिवपाल ने भी पूरी तरह से यहाँ पर अपने परिवार की सीट में अपने परिवार की मदद करी थी। कोई भी यहाँ पर पारिवारिक कलह वाला कोई मामला नहीं है, पूरी तरह निपट चुका है। तो अब भाई आप लोग ये बताओ, 80 सीट वाले लोग कि भाजपा साहब 80 में 80 जीत जाएगी, तो आपको क्या लग रहा है कि यहाँ पर कौन जीतेगा? मामले को और ज़्यादा स्पष्ट कर देने के लिए हम यहाँ पर जातीय समीकरण भी देख लेते हैं। ठीक, इस सीट के जातीय समीकरण की बात करें तो यादव यहाँ पर कुल साढ़े तीन लाख हैं वोटर, जबकि ठाकुर डेढ़ लाख वोटर हैं। ब्राह्मणों की संख्या एक लाख बीस हजार है, शाक्य एक लाख साठ हजार हैं, जाटव एक लाख चालीस हजार हैं, लोधी राजपूत एक लाख हैं, मुस्लिम भी यहाँ पर एक लाख हैं, कुर्मी एक लाख हैं और वैश्य एक लाख हैं। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो मेरे ख्याल से अब आप लोग को यहाँ पर 80 में एक तो भाई घटा लो, ठीक है। 80 में अब कितनी सीट आएगी भारतीय जनता पार्टी की? उन्यासी आएगी आपके हिसाब से। तो अब अगला जो वीडियो होगा उसमें हम बताएंगे कि और घटाना है कि उन्यासी पर ही आप टिके रहेंगे। ठीक, तो ऐसे 80 में 80 वाली बात यार मत किया करो। कोई, कोई आपका कोई लॉजिक होना चाहिए, कोई मतलब होना चाहिए। पढ़े लिखे लोग हो, हवा हवाई बातें करते हो, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। मेरे हिसाब से मैनपुरी लोकसभा सीट जाएगी समाजवादी पार्टी के खाते में। आपको क्या लगता है किसके खाते में जाएगी? आज के लिए बस इतना ही। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना न भूलें। धन्यवाद।